Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a new chapter of class 4th maths which is long and short. Long and short chapter के नाम से ही आपको पता लग रहा है something about distance, about measurement ये चैप्टर होने वाला है। इससे पहले भी आप ये कर चुके हैं, सेंटीमीटर्स, मीटर्स, किलोमीटर्स, इन तीनों के बीच में रिलेशंस एंड ऑल, लाइंस को मेजर करना, लाइन ड्रॉ करना, वही सब चीज़ें यहाँ पर भी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर कोई भी बच्चा नया है चैनल पर तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Chapter 2 long and short. First is how far apart are the dots. ये जो डॉट्स हैं ये कितनी दूर है। यहाँ पे आपको एक ग्रीन बोर्ड दिख रहा है, इस पर बहुत सारे डॉट्स, डॉट्स इन्होंने लगाए हुए हैं, ए बी सी डी है ना, ई, दूर दूर है points different. Guess the distance between any two dots. दो डॉट्स के बीच में डिस्टेंस गेस करो कितनी होगी, कितने सेंटीमीटर्स आपको लगता है। अब उसके बाद आप मेजर करेंगे स्केल से और देखेंगे कि आपका गेस राइट है या नहीं। जैसे सपोज करिए आपने सोचा ए और बी, इन डॉट्स के बीच की जो डिस्टेंस है वो 3 सेंटीमीटर्स है अप्रॉक्स। अब आप स्केल से देखिए क्या इतना ही है। A to C I think approx 4 centimetres होंगी, ए टू डी ये 4.5 होगी, है ना। इस तरीके से ए टू ई ये 4.5 ही होगी अप्रॉक्स, है ना। ये 1 सेंटीमीटर होगी शायद। तो ये आपको गेस करना है पहले कि कितनी होगी और उसके बाद मेजर करके देखना है कि क्या आपने जो गेस किया था क्या वो सही है या नहीं। Okay, next is which two dots do you think are the far are farthest from each other. आपको क्या लगता है कौन से दो वो डॉट्स हैं जो एक दूसरे से सबसे ज़्यादा दूर है? तो I think सबसे ज़्यादा दूर यहाँ पे डी एच या फिर ओ एम हो सकते हैं। अब आप इनके डिस्टेंस मेजर करेंगे, I think approx 10 centimetres आएंगे। तो ये आप लिख सकते हैं एम एंड ओ और दूसरे होंगे डी एंड एच। ओके, ये दो डॉट्स हैं जो लगभग 10 सेंटीमीटर्स अपार्ट है एक दूसरे से। Next question is which two dots are nearest to each other. कौन से दो डॉट्स हैं जो कि सबसे ज़्यादा पास में हैं? ये दो डॉट्स हैं डी ओ और I think ये एफ और एम, ये भी अप्रॉक्स 1 सेंटीमीटर ही है, बट डी ओ ज़्यादा क्लोज लग रहे हैं, डी ओ सबसे क्लोजेस्ट हैं। तो इसका आंसर आप लिखेंगे डी एंड ओ, और उनकी जो डिस्टेंस है वो अप्रॉक्स 1 सेंटीमीटर है। बाकी आप स्केल से मेजर करके देख लेंगे। तो ये फर्स्ट एक्टिविटी है आपकी, जहाँ पे आपको डिस्टेंस पहले गेस करनी है फिर मेजर करना है कि जो आपने गेस किया क्या वो सही है या नहीं। The shorter line, छोटी line. Akbar was a famous king. Akbar एक बहुत फेमस राजा थे। He had a smart minister called Birbal. आपने इनकी कहानियाँ भी सुनी होगी, हिंदी इंग्लिश दोनों ही बुक्स में होती है। उनके एक बड़े ही बुद्धिमान स्मार्ट मिनिस्टर थे जिनका नाम था Birbal. Once Akbar gave him a difficult question. एक बार अकबर ने उनको एक मुश्किल सा सवाल दिया। He drew a line on the floor. उन्होंने लाइन पे, उन्होंने फ्लोर के ऊपर एक लाइन खींच दी और कहा, Birbal here is a line, ये एक लाइन है Birbal, make it shorter without erasing. इसको छोटी बना दो बिना इरेज किए। देखिए ये लाइन अकबर ने खींची और कहा कि इसको छोटी करनी है, तो बीरबल ने क्या किया, बीरबल ने एक और बड़ी लाइन खींच दी और कहा कि अब जो आपकी लाइन है छोटी हो गई है। पहले एक ही लाइन थी, कंपैरिजन के लिए कुछ था ही नहीं छोटा बड़ा, लेकिन अब क्योंकि उसने एक और लाइन खींच दी, अब उसने बड़ी लाइन खींच दी तो ये अपने आप इसके कंपैरिजन में छोटी हो गई। समझ गए आप? उसने इरेज नहीं की, मिटाया नहीं, कुछ नहीं किया, सीधा दूसरी बड़ी लाइन खींच दी साइड में और कहा कि now your line is shorter, अब आपकी लाइन छोटी हो गई है मेरी वाली से, है ना। Look at the picture and explain how Birbal made a shorter line. कैसे उसने शॉर्टर लाइन ड्रॉ की, उसके साइड में एक बड़ी लाइन ड्रॉ करके। आप यहाँ पे लिख सकते हैं by drawing a longer line below it, एक बड़ी लाइन इसके नीचे ड्रॉ करके उसने उसको छोटा बना दिया। Now can you be as smart as Birbal? क्या आप बीरबल जितने स्मार्ट हो सकते हैं? Make his line shorter without erasing it. आपको भी बीरबल की लाइन छोटी करनी है तो आप क्या करिए, इसके नीचे एक और बड़ी लाइन खींच दीजिए, बीरबल वाली से बड़ी होनी चाहिए। ये होगी my line, आपकी लाइन, और अब बीरबल की लाइन आपकी लाइन से छोटी हो गई है। ओके, ट्राई this. अब ये ट्राई करना है आपको, make her arm 1 centimetre longer than the left arm. आप इसकी राइट आर्म बनाएंगे, ये लेफ्ट आर्म दी हुई है, इससे 1 सेंटीमीटर बड़ी बनानी है आपको। इसको मेजर कर लीजिए, नाप लीजिए स्केल से, और यहाँ पे जितनी इसकी दूसरी वाली आर्म थी उससे 1 सेंटीमीटर बड़ी इसकी आप ये वाली आर्म बना दीजिए। Okay, next is draw a cup 1 centimetre shorter than this cup. इस कप को मेजर कर लीजिए, जितना भी बड़ा ये कप है उससे 1 सेंटीमीटर छोटा आपको एक और कप बनाना है यहाँ पर, 1 सेंटीमीटर शॉर्टर ऐसे। Okay, next draw a broom half as long as this broom. इस ब्रूम को आप मेजर करेंगे और जितनी ये ब्रूम है उसकी हाफ सिर्फ आपको एक और ब्रूम बनानी है। यहाँ से यहाँ तक मेजर कर लीजिए तो हाफ अप्रॉक्स इतनी होगी। Okay, next is draw another hair of double the length. ये जो हेयर आपको दिया हुआ है ये छुप गया एक्चुअली इसमें। ओके, इसकी दोगुनी लेंथ का एक और हेयर बनाना है तो इससे डबल अप्रॉक्स इतना बड़ा एक और हेयर आप यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे, इस जो पहले हेयर था उसका double. Next is how tall have you grown, तुम कितने बड़े हो गए हो। Do you remember that in class 3 you measure your height? क्या तुम्हें याद है थर्ड क्लास में आपने आपकी हाइट मेजर की होगी शायद इसी चैप्टर में। Do you think you have grown taller, आपको क्या लगता है कि आप बड़े हुए हो? तो ऑफकोर्स हुए होंगे लास्ट क्लास से। How much, कितने बड़े हुए होंगे? तो I think, uh, 4 to 5 centimetres तो आप बड़े ही होंगे।
Have your friend also grown taller? क्या तुम्हारा दोस्त भी बड़ा हुआ है? यस, सभी हुए होंगे। Find out and fill in the table. अब आपके लिए क्वेश्चन है, आपके अपने फ्रेंड का नाम लिखिए, लास्ट ईयर उसकी हाइट कितनी थी, अभी कितनी है और कितना वो बड़ा हो गया है। मान लीजिए कोई आपका फ्रेंड है, लास्ट ईयर जो उस, उसका नाम आप यहाँ लिखेंगे, उसकी height last year 1 metre 25 centimetre, 125 centimetres थी। वैसे स्कूल में हाइट मेजर भी होती है। अभी उसकी हाइट सपोज करिए वन, अ, थर्टी सेंटीमीटर्स हो गई है, यानी कि वो 5 सेंटीमीटर बड़ा हो गया है। ओके, तो इस तरीके से आपको आपके फ्रेंड्स की हाइट लेके इस टेबल को फिल करना है। Jhumpa once read a list of the tallest people in the world. Jhumpa एक बार दुनिया के सबसे लंबे लोगों की लिस्ट पढ़ रहा था। One of them was 272 centimetre tall. सबसे बड़ा जो आदमी था वो टू सेंटीमीटर बड़ा था। This is just double the Jhumpa's height. ये जुम्पा की हाइट का, अच्छा ये है जुम्पा, एग्जैक्टली डबल था। जुम्पा जितनी थी ये उसका दोगुना था। How tall is Jhumpa, बताइए जुम्पा कितनी थी। जुम्पा का डबल मतलब जुम्पा ज़रूर उसकी हाफ रही होगी, तो इसका हाफ कर दीजिए, seven twenty, uh, two seventy two divided by two, two one are two, two three are six, two six are twelve, यानी कि जुम्पा जो है वो 136 सेंटीमीटर की है। Could that person pass through the door of your classroom without bending? आपके डोर की, अ, से क्या वो पास हो सकता है बिना झुके? तो नहीं हो सकता, बहुत बड़ा आदमी है। क्लास का डोर अप्रॉक्स 230 सेंटीमीटर, अ, बड़ा होता है, वो बहुत ज़्यादा लंबा है। Will his head touch the roof of your house if he stand straight? क्या तुम, अ, अब ये तो आप ही बता पाएंगे, आपके घर की जो छत है क्या उसको वो टच कर सकता है? अगर नहीं, छत I think ज़्यादा लंबी होती है। आंसर is no. अ, जो रूफ होगी अप्रॉक्स 300 सेंटीमीटर तो होगी ही, तो रूफ को तो टच नहीं कर सकता, लेकिन दरवाजे से निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। दरवाज़ा ज़रूर इसने अपने घरों में बड़े-बड़े लगवाए हुए होंगे। ओके, काफ़ी बड़ा आदमी है ये, 272 centimetre height. Next is the long and short of your family. ये आपको खुद फिल करना है, आपके घर में सबसे लंबा कौन है, सबसे छोटा कौन है, और जो सबसे लंबा है जो सबसे छोटा है उनकी एज, उनका जो हाइट है उनका डिफरेंस कितना है। तो जो सबसे लंबा है उसकी हाइट में से सबसे छोटे वाले की हाइट को आप क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। सपोज करिए सबसे लंबा जो आदमी है उसकी हाइट 173 है और सबसे छोटा जो है बच्चा उसकी 96 है, तो इसमें से इसको सबसे बड़े की 173, 96 आप माइनस करके लिखेंगे 77 जो है उनका डिफरेंस होगा, 77 centimetres. Okay, next is inter school sports meet. एक इंटर स्कूल जो काफ़ी स्कूल्स के बीच में से इंटर KV होती है के बीच में एक स्पोर्ट्स मीट हो रही है, रेस है उसमें। There is a 100 metre race for girls. Girls के लिए 100 मीटर की रेस है। Arundhati is nearest the finishing line. Arundhati जो फिनिशिंग लाइन है उसके बिल्कुल पास में ही थी। She is about 6 metre from it, और जो लाइन है उससे वो 6 मीटर दूर थी। अभी आपको यहाँ पर दिखाया हुआ है, ये देखिए ये अरुंधति है, ये फिनिशिंग लाइन है, फ्लैग लगा हुआ है, विनर जिस जो उसको मिलता है कि यहाँ पे आके आप जीत जाएंगे, तो इससे 6 मीटर दूर है ये। बिहाइंड हर is Rehana, उसके पीछे रेहाना है। कोंकाना एंड उमा, ये देखिए ये रेहाना है, ये कोंकाना है और ये उमा है।
Rehan, okay, look at the picture, picture को देखिए। To answer the question below choose from these distances. ये जो डिस्टेंसेस आपको दी हुई है इनसे आपको चूज करना है। डिस्टेंसेस है थ्री, सिक्स, टेन, फिफ्टीन। चलिए चार ऑप्शन है। पहला क्वेश्चन है how far is Rehana from Arundhati. Rehana Arundhati से लगभग कितनी दूर होगी? इनमें से चूज करेंगे तो आई थिंक थ्री मीटर दूर होगी, है ना। अगर यहाँ से यहाँ तक सिक्स है तो ये थ्री होगा, लगभग हाफ ये डिस्टेंस इसकी लग रही है, तो यहाँ पे आप लिखेंगे three centimetres. How far ahead is Rehana from Konkana and Uma. Konkana और उमा से कितनी दूर आपको लग रहा है कि रेहाना है? तो आई थिंक सिक्स मीटर दूर है, क्योंकि जितनी ये डिस्टेंस है उतनी डिस्टेंस इनके बीच में लग रही है, सिक्स मीटर। ये देखिए ये सिक्स मीटर फ्लैग से दूर है, थ्री मीटर इसके पीछे रेहाना है, थ्री मीटर, और उसके सिक्स मीटर पीछे कौन है? ये दो गर्ल्स हैं। तो इस तरीके से ये आपका रेस चल रहा है। How far are Konkana and Uma from finishing line. Konkana and Uma बताइए फिनिशिंग लाइन से कितना दूर है? तो देखते हैं, ये सिक्स था, ये थ्री और ये उससे भी सिक्स पीछे है, तो ये दोनों कितना पीछे है? Six plus three plus six, six seven eight nine, nine plus six is fifteen, तो यानी कि फिफ्टीन मीटर की डिस्टेंस पर है अभी फिनिशिंग लाइन से। Okay, next question, have you heard about fifteen hundred metre और थ्री थाउजेंड मीटर रेस? क्या आपने कभी तीन हज़ार मीटर, थ्री किलोमीटर या फिफ्टीन हंड्रेड मीटर की रेस सुनी है? You remember that thousand metre makes one kilometre. आपको ये भी याद होगा कि वन थाउजेंड मीटर मिलके वन किलोमीटर बनाते हैं, and five hundred metres make a half kilometre. Five hundred metre में हाफ किलोमीटर होता है। सो you can say, तो आप क्या कह सकते हैं, अगर कोई पर्सन one thousand five hundred metre दौड़ा है, मतलब वो वन किलोमीटर और फाइव हंड्रेड मीटर मतलब हाफ मीटर, तो one and a half, one and a half. आप ऐसे भी लिख सकते हैं वन एंड अ हाफ को, या वन पॉइंट फाइव किलोमीटर्स भी लिख सकते हैं। इतना वो उसने रन किया है। और जो थ्री थाउजेंड मीटर दौड़ा है, वन थाउजेंड में वन मीटर होते हैं, तो थ्री थाउजेंड में थ्री किलोमीटर्स हो जाएंगे। ओके, तो वो थ्री किलोमीटर वो रन किया है। Have you heard about marathon races in which people have to run about forty kilometres? आप जानते हैं जब मैराथन होती है तो उसमें लोगों को लगभग फोर्टी किलोमीटर्स दौड़ना होता है। People run marathons on road because the track of stadium is only four hundred metres. और जब मैराथन होती है तो आपने देखा होगा रोड पर दौड़ते हैं लोग, क्योंकि इतना बड़ा फोर्टी किलोमीटर बड़ा कोई स्टेडियम तो हो नहीं सकता। स्टेडियम का जो ट्रैक होता है वो सिर्फ फोर हंड्रेड मीटर का होता है। बहुत सारे लोग होते हैं तो उनको रोड के ऊपर दौड़ाया जाता है, मेजर कर लिया जाता है। सो, अब आप बताइए कि जो ट्रैक है वो फोर हंड्रेड मीटर का है, ten rounds of stadium track, अगर आप स्टेडियम ट्रैक के दस राउंड लगाए तो कितने किलोमीटर होगा? फोर हंड्रेड एक राउंड है, टेन कितने का होगा इंटू टेन, यानी कि four thousand metre, four thousand metre मतलब फोर किलोमीटर्स। दस राउंड फोर किलोमीटर्स के होंगे। So if you run a marathon on stadium track, अगर आप स्टेडियम के ट्रैक पे मैराथन दौड़ रहे हैं, you will have to complete dash round. बताइए आपको कितने राउंड्स कंप्लीट करने होंगे? आपको फिर करने पड़ेंगे टेन राउंड्स में आपने देखा, टेन राउंड्स में आपने देखा कि वो फोर किलोमीटर्स दौड़ रहा है, तो फोर्टी किलोमीटर्स के लिए टेन इंटू टेन यानी कि हंड्रेड राउंड्स आपको उसके चक्कर करने पड़ेंगे।
एक ग्राउंड के जो आपके स्कूल का ग्राउंड है 400 ट्रैक जो है 400 मीटर का ही होता है, वो भी उसके 100 राउंड्स आप सोचिए कि कितनी ज़्यादा डिस्टेंस होगी। ओके, इतनी डिस्टेंस लोग मैराथन में दौड़ते हैं। Next is long jump. This is the long jump for boys. ये देखिए बॉयज़ के लिए Long जंप का एक कंपटीशन है यहाँ पर। Dhanu had the longest jump of three metre forty centimetre. Dhanu ने सबसे लंबा जो है जंप उसी ने किया है, थ्री मीटर फोर्टी सेंटीमीटर का। गुरजीत सेकंड आया है, उसकी जंप ट्वेंटी सेंटीमीटर कम थी धानु से। गोपी थर्ड आया है, उसकी जंप फाइव सेंटीमीटर कम थी गुरजीत की जंप से। तो आप बताइए how long are Gurjeet and Gopi's jump. Gurjeet और गोपी की जंप कितनी थी? थ्री मीटर फोर्टी सेंटीमीटर थी धानु की, तो गुरजीत उससे कितना कम है? ट्वेंटी सेंटीमीटर। फोर्टी सेंटीमीटर में से ट्वेंटी सेंटीमीटर माइनस कर दिए, ट्वेंटी बचेगा, मतलब गुरजीत की जंप थी थ्री मीटर ट्वेंटी सेंटीमीटर्स की। ओके, गोपी, गोपी की थी गुरजीत से पाँच कम, मतलब पाँच सेंटीमीटर कम, तो ट्वेंटी सेंटीमीटर्स में से फाइव सेंटीमीटर आप कम करेंगे तो फिफ्टीन सेंटीमीटर होगा। तो ये थी गुरजीत और गोपी की जंप। ये फर्स्ट आया था, इससे बीस कम इसकी और इससे फाइव कम गोपी की। Try and see how far you can jump. अब आपको जंप करना है और देखना है कि आप कितना जंप कर सकते हैं। Half metre, one and half metre तक तो कर ही लेंगे, वन पॉइंट फाइव मीटर आप लिख सकते हैं। अगर आपकी जंप अच्छे ज़्यादा भी कर सकते हैं, थोड़ा कम है तो कम भी कर सकते हैं। Look for a big ball, एक बड़ी बॉल लीजिए, फुटबॉल की तरह, वॉलीबॉल की तरह। How far can you kick it, उसको किक करिए और देखिए कि आप कितनी दूर उस तक उसको किक कर सकते हैं। करके देख लीजिए। सपोज करिए आपने 25 मीटर दूर तक उसको किक किया, जहाँ पे जाके वो रुकी। Here are some Indian records and world record for some jumps. यहाँ पे आपको कुछ जंप्स के इंडियन रिकॉर्ड्स और वर्ल्ड के रिकॉर्ड दिए हुए हैं। जैसे हाई जंप मेन की जो होती है, वर्ल्ड का रिकॉर्ड है जेवियर एस का, जो कि हाई जंप में two metre forty five centimetre high तक जंप कर लेता है। और इंडिया का जो रिकॉर्ड है चंद्रापाल का, उसका है दो मीटर सेवनटीन सेंटीमीटर, मतलब इससे कुछ एक सेंटीमीटर कम। Long जंप मैन में Mike P eight metre ninety five centimetre और हमारा है Amritpal eight metre eight centimetre. High jump women में स्टेफ का के टू मीटर नाइन सेंटीमीटर और बॉबी ए इंडिया की जो है one metre ninety one centimetre. Long jump women में Galina C seven metre fifty two centimetres और अनु, Anju ji six metre eighty three centimetres. अब आपको इस टेबल को देखना है और कुछ क्वेश्चन के आंसर्स करने हैं। How many centimetre more should Chandrapal jump to equal to men's world record for high jump? Chandrapal कितना और ऊंचा कूदे कि हाई जंप करे कि वो जो है वर्ल्ड रिकॉर्ड के पास पहुंच जाए। तो वर्ल्ड रिकॉर्ड से कितना पीछे है वो आपको यहाँ पर निकालना पड़ेगा। तो आप इसमें क्या करेंगे, two metre forty five centimetre से माइनस करेंगे किसको, टू मीटर सेवनटीन सेंटीमीटर को, है ना, क्योंकि इसका इतना है, इसका इतना है। Forty five centimetre minus seventeen centimetre twenty eight centimetre और टू माइनस टू तो ज़ीरो होगा ही। मतलब वो अगर ट्वेंटी एट सेंटीमीटर और हाई जंप करता है, करते हैं चंद्रपाल, तो वो वर्ल्ड रिकॉर्ड के बराबर पहुंच जाएंगे। ओके, How many centimetres higher should Bobby A jump to reach two metre? Bobby A को दो मीटर जंप करने के लिए कितना हाई और कूदना पड़ेगा, यानी कि आपको दो मीटर में से बॉबी की जो अभी जितना वो जंप कर रही है वो माइनस करना पड़ेगा। आप ऐसे करते हैं सेंटीमीटर मीटर टू सेंटीमीटर है ही नहीं, टू मीटर है सिर्फ, तो टू ज़ीरो ज़ीरो, और वो कितना दौड़ रही है अभी, कितना कूद रही है अभी, वन, एंड हाई जंप में नाइन्टी वन। माइनस करिए, एक second, okay, one ten nine ten, ten minus one is nine, nine minus nine is zero, zero, nine centimetre और उसको जंप करना पड़ेगा नाइन सेंटीमीटर। क्या करने के लिए? अ, जो टू मीटर इक्वेट करने के लिए, दो मीटर तक जंप करने के लिए। Next is Galina's long jump is nearly, Galina की जो लॉन्ग जंप है वो है सात मीटर फिफ्टी टू सेंटीमीटर की, वो किसके आसपास है? Seven metre fifty two centimetre, fifty centimetre में आप जानते हैं हाफ मीटर होता है, तो वो टू एंड हाफ सेंटीमीटर के पास है लगभग। Look at women's world record, women के वर्ल्ड रिकॉर्ड को देखिए। What is the difference between longest jump and highest jump? Longest jump और हाईएस्ट जंप, वर्ल्ड रिकॉर्ड को देखना है। यस, ओके, लॉन्गेस्ट जंप है वुमेन की सेवन मीटर फिफ्टी टू और हाईएस्ट जंप है टू मीटर फिफ्टी टू। वो कह रहे हैं कि इनका डिफरेंस आपको बताना है कि कितना होगा, तो माइनस करना है आपको इस क्वेश्चन के आंसर में। सेवन मीटर फिफ्टी टू सेंटीमीटर से माइनस करेंगे आप टू मीटर नाइन सेंटीमीटर को। ओके, सेवन मीटर से टू मीटर माइनस करेंगे तो फाइव मीटर्स बचेगा। फाइव मीटर फिफ्टी टू सेंटीमीटर से नाइन सेंटीमीटर अगर माइनस करेंगे तो फोर्टी थ्री सेंटीमीटर बचेगा। तो आंसर होगा आपका four metre fifty three centimetres. Okay, next is if Mike P could jump dash centimetres longer his jump would be nine. अगर माइक पी इतना और कूदे तो उसकी जंप नाइन हो जाएगी। अभी वो एट नाइन्टी फाइव पे है, अगर पाँच सेंटीमीटर और कूद जाए तो नाइन्टी फाइव और फाइव हंड्रेड हो जाएगा और फिर वो वन मीटर बन के नाइन मीटर हो जाएगा। तो कितना और कूदना है उसको अभी? Five centimetres. Okay, whose higher jump is very close to two and half metre. किसकी हाई जंप जो है वो टू एंड हाफ के सबसे ज़्यादा पास में है? हाई जंप ये देखिए, ये मेन का है और ये हाई जंप वुमेन का है, तो सबसे ज़्यादा पास में टू पॉइंट फाइव के, टू एंड हाफ के है जेवियर एस, जेवियर एस। तो ये होंगे आपके ऑप्शन सी करेक्ट होगा। Okay, so that's all students. बाकी जो रिमेनिंग पोर्शन है इस चैप्टर का we will do in another video. ये पार्ट वन है आपका जिसमें हमने स्टार्टिंग के कुछ टॉपिक्स कवर कर लिए। So thank you so much for watching. बहुत जल्दी इसका सेकेंड पार्ट भी अपलोड कर दिया जाएगा।